Good morning students. Yesterday we read about fairs and festival of India. बच्चों, कल हमने आपके चैप्टर में पढ़ा था fairs and festival of India, Bharat के मेले और त्योहारों के बारे में। Today is this chapter sacred rivers. बच्चों, आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे सेक्रेड रिवर्स। आज का हमारा टाइटल है सेक्रेड रिवर्स, पवित्र नदियाँ। Okay, come and get information about sacred rivers. बच्चों, आइए आज हम इस चैप्टर में आपकी सेक्रेड रिवर्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लेते हैं। सो let's start carefully. आइए ध्यान से इसको हम पढ़ते हैं। ओके, देखिए, the naturally flowing water portals are known as rivers. बच्चों, स्वाभाविक रूप से निम्नलिखित निकाय नदियों के रूप में जाना जाता है। ठीक है, देखिए, the generally have fresh water rivers are use for many purpose like irrigations, drinking water, generation, generating electrically etc. देखिए बच्चों, आमतौर पर इनमें ताज़ा पानी होता है। नदियों का प्रयोग कई प्रयोजनों के लिए किया जाता है, जैसे सिंचाई, पीने के पानी, बिजली उत्पादन आदि। आप सभी जानते हैं बच्चों, नदियों का पानी हम किन किन चीज़ों में प्रयोग करते हैं। नदियों का पानी बहुत ही पवित्र होता है। हम इसे सिंचाई के लिए, पीने के पानी के लिए, बिजली उत्पादन के लिए प्रयोग करते हैं। देखिए, in India rivers are considered very sacred. Okay, तो देखिए बच्चों, भारत में नदियों को बहुत पवित्र माना जाता है। भारत में नदियों को बहुत पवित्र माना जाता है। देखिए, given below is a crossword on the sacred river of India. बच्चों, नीचे दी गई पवित्र नदियों पर एक क्रॉसवर्ड है। Read, read the clue below, below and complete the crossword correctly with the name of their rivers, these rivers. बच्चों, नदी नीचे जो नदियां हमें दी गई, दिए गए सूत्रों को पढ़ें और इन नदियों के नाम से क्रॉसवर्ड को सही ढंग से हमें पूरा करना है। देखिए, ये हमें यहाँ पे दिए गए हैं, ये हमें पूरा वो दिया गया है। यहाँ पर हमें कुछ क्रॉसवर्ड दिए गए हैं, तो हमें इन क्रॉसवर्ड की सहायता से, हेल्प से इन नदियों के नामों को पूरा करना है। आइए स्टार्ट करते हैं। बी, सबसे पहला वर्ड हमें दिया गया है बी। तो बी से हमारी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्रा। देखिए, B R A H M A P U T R A, कौन सी बनी? ब्रह्मपुत्रा। अब आप सेकंड नंबर पे आइए, ये है हमारी एम। एम से बनती है हमारी Mahananda, M A H A N D A I, Nanda. अब देखिए थर्ड पे आइए, आप सभी जानते हैं the Ganga, T H E G A N G A, हाँ गंगा। अब देखिए फोर्थ पे Krishna, K R I S H A N A, Krishna. अब देखिए आप सिक्स पर Narmada, N A R M A D A. फिर देखिए Yamuna, Y A M U N A, Yamuna. Seven पर देखिए आप Indus, I N D U S, Indus. ठीक है बच्चों, तो ऐसे ही आपको अपनी बुक में अच्छे से क्लू बॉक्स के जरिए ये आपको फिलअप करना है। अब आगे देखिए, आइए हम कुछ नदियों के बारे में जानकारी लेते हैं। देखिए first, this river is originality, originality from a lake situated near Mount Kailash in the Himalayas. बच्चों, यह नदी हिमालय के, हिमालय के, के हिमालय में कैलाश पर्वत के पास स्थित झील से निकलती है। ठीक है, यह नदी हिमालय, हिमालय के कैलाश पर्वत के पास स्थित झील से निकलती है। It flows from Tibet, China to the Indian states Arunachal Pradesh and Assam. देखिए बच्चों, यह तिब्बत, चीन से लेकर भारत के अरुणाचल प्रदेश और असम तक बहती है। They then finally it is merges into the Bay of Bengal. तब अंत में यह बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। आप समझ गए होंगे बच्चे, यह नदी कहाँ से, किस झील से निकलती है? हिमालय में कैलाश पर्वत के पास स्थित झील से निकलती है। और यह नदी कहाँ तक है? यह तिब्बत चीन से लेकर भारत के अरुणाचल प्रदेश असम तक बहती है। कहाँ तक बहती है? तिब्बत चीन से लेकर भारत के अरुणाचल प्रदेश असम तक बहती है। और अंत में यह कहाँ मिल जाती है? बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। अब आप सेकंड देखेंगे बच्चों, this is a major river of states of Chhattisgarh and Odisha. देखिए बच्चों, यह छत्तीसगढ़ और ओडिशा राज्यों की एक प्रमुख नदी है। किसकी? ओडिशा और छत्तीसगढ़ की एक प्रमुख नदी है। A dam name Hirakud dam is built across cross the river. अब देखिए, हीराकुंड बांध इसी नदी के किनारे बांधा है। हीराकुंड बांध कहाँ पर स्थित है? इसी नदी के किनारे स्थित है। ओके बेटा, आज हम दो नदियों के बारे में पढ़ेंगे, कल हम जो भी हैं इन सब नदियों के बारे में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। आप अच्छे से ये जो बॉक्स दिया गया है आपको, इसे अच्छे से वो करेंगे इस क्लू बॉक्स के जरिए अपनी बुक में, और जो आपको मैंने दो नदियों के बारे में पढ़ाया उसे अच्छे से रीड करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.